Kullu जिला के शमशी में नाबार्ड के द्वारा हैंडलूम को मजबूती प्रदान करने के लिए स्टेट लेवल हैंडलूम स्टेक होल्डर के लिए बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें हैंडलूम और हैंडक्राफ्ट से जुड़े विभिन्न संस्थाओं के स्टेक होल्डर्स और संबंधित विभागों के अधिकारियों ने भाग लिया। इस मीट में हैंडलूम को मजबूती प्रदान करने के लिए स्टेक होल्डर्स ने सुझाव दिए।
सबसे पहले तो हमें बड़ी खुशी है कि नाबार्ड हिमाचल प्रदेश ने एक इनिशिएटिव लेकर के हिमाचल में थ्री एच का एक जो है, एक स्लोगन लिया है, होटल, हॉर्टिकल्चर एंड हैंडलूम। और उस, उसको बेस मान करके उन्होंने जो हैंडलूम को भी प्रायोरिटी सेक्टर में लिया है, जिससे कि यहाँ जो आम बुनकर है उनको रीमुनरेटिव वेजेस मिले, अच्छा उनको पैसा मिले, जिससे कि उनको रोज़गार आर्थिकी उनकी मजबूत सक, हो सके। उसके साथ साथ ऐसे प्रोजेक्ट्स तैयार करने की बात इनोवेटिव उन्होंने कही, जिससे कि प्रोडक्शन में, मार्केटिंग में, उसमें जो है वो जो है उससे उसका उसको लाभ मिल सके। तो ये जो सारी इनकी जो सोच है बहुत ही प्रैग्मेटिक है, बहुत ही प्रोग्रेसिव है, इनोवेटिव इनोवेटिव स्कीम्स है। और आज आप यहाँ आए हैं, खुद चलकर कहाँ तो फाइनेंसर के पास जाना पड़ता है। अब देखिए प्रोग्रेसिव कितने हो गए हमारे नाबार्ड के सीजीएम साहब, ये खुद सबके पास आए हैं और ये सारी उस, उनकी प्रॉब्लम को हल करने के लिए बेताब है, कैसे उनकी मार्केटिंग का प्रबंध किया जाए, कैसे उनके लिए जो है और कोई एक्सेसरीज़ की ज़रूरत है या कोई लेबोरेटरीज़ की ज़रूरत है या कोई और भी जो है उसकी मदद कर सके। तो बहुत अच्छा इनका चला हुआ और इस हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में जो है हैंडलूम जो कि अपनी प्रतिष्ठा खोता जा रहा, आज यहाँ बुनकरों के जो बुनकर भी एक डाइंग काडर की तरह हो गया है कि यहाँ पर लोगों ने बुनना आस्ते आस्ते छोड़ रहे हैं, क्योंकि हॉर्टिकल्चर में बहुत इनकम है, वहाँ मज़दूर को सीज़न में एक हज़ार रुपये कमाई करता है, पर भी यहाँ बुनने में इतना नहीं है। तो अब क्या होगा कि इसमें जो लोग बुनकर बुन बुन बुनकर दोबारा ज़्यादा पैदा होंगे और देश की और प्रदेश की और हमारे यहाँ की जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो कम होगी और उसके बाद वो सेल्फ डिपेंडेंट होंगे और ये तो एक ऐसा काम है कि वो दूसरों को भी रोज़गार देंगे। आज मुझे लगता है कि सारे प्रदेश में कोई एक हज़ार करोड़ रुपए का जो है वो हैंडलूम के नाम पर काम हो रहा है, जिसमें कि ज़्यादा नाम Kullu के हैंडलूम का है, जबकि Kullu में लगभग सौ करोड़ से ऊपर का काम हो रहा है।
परंतु उसमें जैसे आपने कहा कि Kullu और हिमाचल के क्राफ्ट के नाम पर पावर लूम या कंप्यूटराइज सोल्जर मशीन की चीज़ें बिक रही, जिससे कि जो है खड्डियाँ वो बेकार जा रही है। एक पावर लूम पचास बुनकरों को ख़त्म करती है रोज़गार उनका। तो यहाँ हमारे यहाँ भी कुदरती बात है कि जो मार्केटिंग में लोग बैठे हैं, कुदरती बात उनका काम तो मुनाफा कमाना, ठीक भी हमें उनसे कोई एतराज़ नहीं है। पर सवाल ये है कि जो Kullu के नाम पर ये जो चीज़ें बिक रही है, इससे कुदरती बात है कि Kullu का जो क्राफ्ट है उसको तो बहुत नुकसान हुआ है। और इसको ज़िंदा रखने के लिए हम सबको एक, वो तो अलग से बात है, कोई मुहिम चलानी पड़ेगी। हमारी जो Kullu की टोपी भी है, इसमें भी पावर लूम के डिज़ाइन लग रहे हैं, वो सस्ते होते हैं। अब जो यहाँ के ओरिजिनल क्राफ्ट की चीज़ें वो कम लग रही है।
देखिए, पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा कि जो है हथकरघे का धागा कबीर की भक्ति है और हथकरघे का धागा महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया आत्मनिर्भरता का संदेश है। लेकिन साल बदल गए, अब हमारे नए इंस्टीट्यूशंस आ रहे हैं, नए नए उत्पाद आ रहे हैं, ऑर्गेनाइज्ड इंडस्ट्री से हमको बड़ी कड़ी टक्कर मिल रही है। तो हमें एक स्ट्रेटजी के तहत जो है आगे बढ़ना पड़ेगा और ये ग्रामीण जो क्षेत्रों में लगने वाला ये उद्योग है, इसको एक नए कलेवर में ढालना होगा। तो हमारा ये स्टेक होल्डर्स का मतलब कंसल्टेशन का मतलब ये है कि हम ये चाहते हैं कि क्या इस इस उद्योग की स्ट्रेंथ्स हैं और किस वजह से ये उद्योग पिट रहा है और उन स्ट्रेंथ्स पे मजबूती देके और जहाँ जहाँ हम गिर रहे हैं, जहाँ जहाँ हम कमज़ोर पड़ रहे हैं, उन कमज़ोरियों को दूर करते हुए हमें जो है कोशिश करना है कि हम जो है आगे के लिए इस उद्योग को नया कर पाएँ। देखिए, सबसे पहले तो एक स्केल ऑफ फाइनेंस हर स्टेट में आना चाहिए, जिसमें जो है बुनकर हथकरघा करगावार जो है वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट क्या होती है उसको रखना चाहिए। तो नाबार्ड की तरफ से जो है रिफाइनेंस दिया जा रहा है एपेक्स और प्राइमरी वीवर कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को, लेकिन अब हम कोशिश कर रहे हैं कि नाबार्ड की तरफ से कुछ डायरेक्ट फाइनेंस बुटीको जैसे जो मजबूत संस्थाएं हैं उनको हम लोग डायरेक्ट फाइनेंस भी दे दे पाएँ, इसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं। फिर जो है हम लोगों ने यहाँ पे सिरोहा में मंडी में एक जो है बुनकरों की प्रोड्यूसर कंपनी बनाई है और हम जो है ठाकुर साहब से बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारे मंडी में भी, हमारे क्या कहते हैं Kullu में भी और मनाली में भी ठाकुर साहब अपने नेतृत्व में एक हथकरघा प्रोड्यूसर कंपनी बनवा पाएँ सर। इसके अलावा स्किल्स आर इम्पॉर्टेंट, हैंडलूम सारा का खेल स्किल्स का होता है, स्किल्स आर इम्पॉर्टेंट. और जो है हमारी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं और बुनकरों और जो है उन लोगों के लिए स्किल्स के प्रोग्राम जो है बहुत ही फोकस्ड किए जाएं ताकि जो है जो मार्केट की रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से प्रोडक्ट बन सके। इसके बाद हम लोग ये सोचते हैं कि जो बैंकिंग फाइनेंस है वो बैंकिंग फाइनेंस अभी तक नहीं पहुंच पा रहा है और बैंकिंग फाइनेंस जैसे ही पहुंचने लगेगा, वैसे जैसे रक्त धमनियों में बहने लगता है तो आदमी जो है तंदुरुस्त हो जाता है, उसी प्रकार हमारा ये मानना है कि बैंकिंग फाइनेंस जैसे ही बुनकर क्षेत्र में पहुंचने लगेगा उसका ग्रोथ आ जाएगा।
सिटी चैनल के लिए Kullu से Dalip Thakur की रिपोर्ट।